ओम गंगणपते नमः। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, श्रावण मास शुरू हो रहा है और श्रावण मास में सात राशियों पर भगवान महाकाल की अति कृपा रहेगी। श्रावण मास से सात राशियों का भाग्य बदलेगा। ये सात राशि ऐसी हैं जो आने वाले समय में बड़ी ही लकी रहेंगी। महाकाल की पूजा करने से इंसान के बड़े बड़े कार्य सिद्ध हो जाते हैं। श्रावण मास में भगवान शिव जी की विविध प्रकार से पूजा की जाती है। श्रावण मास में महामृत्युंजय मंत्र जाप करने का भी बड़ा महत्व है। जो लोग श्रावण मास में महामृत्युंजय मंत्र का जाप करते हैं, आने वाले समय में किसी भी प्रकार की परेशानियों और संकटों से लड़ने की शक्ति प्राप्त होती है। 16 जुलाई से सूर्य कर्क राशि में प्रवेश करेंगे और कर्क राशि में ये प्रवेश बहुत ही शुभ माना जाएगा। यानी कर्क राशि में जैसे ही सूर्य प्रवेश करेंगे तो कई राशियों पर बहुत बड़ा प्रभाव डालेंगे। दोस्तों, प्रत्येक राशि वालों को सुबह के समय सूर्य देव को जल जरूर अर्पण करना चाहिए। सूर्य देव की जो सुबह की अरुणोदय काल की रश्में, किरणें इंसान के ऊपर पड़ती हैं, इंसान के शरीर पर पड़ती हैं, वो अमृत के तुल्य होती हैं। नवग्रहण में सूर्य देव को उच्च स्थान दिया गया है और बहुत सारे वेदों में सूर्य को भगवान की उपाधि भी दी गई है। सभी विध प्रकार से भगवान को प्रसन्न करने का प्रयास करते हैं और सूर्य देव का बलि होना भाग्य को उदय करने के लिए जरूरी है, इसलिए सुबह के समय सूर्य देव को जल अर्पण जरूर करना चाहिए। सात राशियों के बारे में मैं जो जानकारी दे रहा हूं उनको कुछ उपाय भी करने होंगे। आगे लास्ट वीडियो में मैं तीन ऐसे उपाय बताऊंगा जिससे महाकाल प्रसन्न होकर के आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी करेंगे। दोस्तों, भगवान शिव बड़ी जल्दी प्रसन्न हो जाते हैं और बारह राशि वालों को महाकाल की पूजा करनी चाहिए। चाहे आपको जीवन में तरक्की करनी है, चाहे यश प्राप्त करना है, चाहे संतान चाहिए, लेकिन शिव जी की आराधना बहुत ही जरूरी है। जिसके ऊपर महाकाल की कृपा हो गई, जीवन के सभी मनोरथ पूरे हो जाते हैं।
ऐसे ही कुछ योग इन सात राशि वालों के रहेंगे। माता रानी की कृपा से इनके सभी कार्य निर्विघ्न पूर्ण होंगे। आने वाला समय इनके लिए बहुत ही शुभता लेकर के आएगा। ग्रहण की दोस्तों कितनी भी अच्छी दृष्टि हो, लेकिन इंसान को अपने कर्मों पर भी ध्यान देना चाहिए। ऐसे कार्य करने चाहिए जिससे अच्छी मन को शांति मिले, दुआ मिले, लोगों का भला हो और किसी की सहायता हो। भगवान कृष्ण कहते हैं कि जो इंसान कर्म करता है, भाग्य के लिए नहीं करता, किस्मत के लिए नहीं करता, वो सिर्फ अपना कर्म करता है, उसे मैं फल देता हूं। और महाकाल की पूजा तो स्वयं भगवान ने भी की है। इसलिए ये जो श्रावण का महीना है, पूरे महीने आप लगन के साथ में महाकाल की पूजा करें, भस्म चढ़ाएं, चंदन चढ़ाएं, बेलपत्र चढ़ाएं। दूसरा, गौ माता की सेवा। दोस्तों, गौ माता की सेवा से इंसान की किस्मत बदलती है। जो लोग गौ माता की सेवा करते हैं उनके गृहस्थ जीवन में हर प्रकार की खुशी बनी रहती है। गौ माता की सेवा करने से बड़े बड़े लाभ मिलते हैं। इसलिए प्रत्येक इंसान को गौ माता की सेवा जरूर करनी चाहिए। सुबह के समय जैसे आप दफ्तर जा रहे हैं, ऑफिस जा रहे हैं या अपने बिजनेस जा रहे हैं, तो सुबह के समय गौ माता को रोटी खिला करके जब निकलें, गौ माता का पूजन करके निकलें, आपके सारे कार्य सफल रहेंगे, पूरा दिन अच्छा निकलेगा। गौ माता की सेवा से इंसान के जीवन में हर सुख प्राप्त होता है। शनिदेव की आराधना 2020 और 21 में शनिदेव की आराधना का बड़ा महत्व है। वैसे तो हर समय शनिदेव की आराधना करनी चाहिए, लेकिन 4-5 साल कई राशियों के ऊपर शनिदेव की विशेष कृपा रहेगी। तो ये राशि वाले शनिदेव को प्रसन्न करने के लिए उनकी पूजा जरूर करें। Singh Rashi वालों को सूर्य देव की आराधना करनी चाहिए। ये Singh Rashi बहुत ही शुभ राशि रहने वाली है और Singh Rashi वालों को कुछ कठिनाइयां भी मिलेंगी तो सफलता भी उनको मिलेगी। इनका स्वभाव अच्छा होता है, ऊपर से कठोर होता है, लेकिन अंदर से मन बड़ा ही धार्मिक प्रगति का और सहायता प्रयोग होता है। ये लोगों की दूसरों की सहायता करने के लिए तत्पर रहते हैं।
कर्क राशि, श्रावण के महीने में कर्क राशि का बहुत ही अच्छा भाग्य रहने वाला है। कर्क ऐसी राशि है जो भगवान शिव जी को अति प्रिय है। कर्क राशि के जो स्वामी हैं वह सदा ही महाकाल के साथ रहते हैं, यानी भगवान शिव अपने मस्तक पर चंद्रमा को धारण करते हैं, शीतलता प्रदान कर होती है। और ये ग्रह जो चंद्र ग्रह ये जलीय ग्रह है और इनकी जो राशि है कर्क, इनको जलीय रोग बहुत जल्दी होते हैं, तो स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखना है और श्रावण मास में महाकाल की पूजा करते रहना है। वृषभ राशि, वृषभ राशि वालों का भाग्य बहुत अच्छा रहेगा और अभी आने वाले समय में बड़े उतार चढ़ाव रहेंगे, बहुत उतार चढ़ाव देखने को मिलेंगे आपको। कुंभ राशि वालों पर शनिदेव की विशेष कृपा रहने वाली है। शनि की साढ़े सात ही आने वाले कई साल तक शनि की दृष्टि मकर राशि और कुंभ राशि पर रहेगी। शनिदेव की दृष्टि के द्वारा ही आपका भाग्योदय होगा, बड़े बड़े कार्य सिद्ध होंगे। बिजनेस, संतान, व्यापार, नौकरी, शनिदेव हर कुछ दिलाएंगे। दोस्तों, शनिदेव जिस पर मेहरबान हो जाए उस इंसान को रंग से राजा बनने में देर नहीं लगती। और शनिदेव ऐसा ही करेंगे कुंभ राशि और मकर राशि वालों के साथ में। तुला राशि पर दो ग्रहण की ऐसी दृष्टि है जिसके द्वारा तुला राशि का भाग्योदय हुआ। बड़ी कठिनाइयां आपने झेली कन्या राशि वालों ने, अब आपका शुभ समय शुरू हो चुका है। मेष राशि वालों के लिए टाइम बहुत ही अच्छा आएगा और 16 जुलाई के बाद में मेष राशि वालों के लिए टाइम और शुभ रहेगा। तो आने वाला यह समय बहुत ही कुछ उतार चढ़ाव का रहने वाला है। धनु राशि में स्वयं बृहस्पति विराजमान हो चुके हैं और धनु राशि वालों को बहुत बड़ा लाभ मिलने वाला है। बड़े बड़े कार्य सिद्ध होने वाले हैं। हर प्रकार के कार्य में सहयोग मिलेगा आपको। संतान की प्राप्ति होगी, धन का लाभ मिलेगा, पारिवारिक सहयोग मिलेगा। बड़े बड़े ऐसे कार्य सिद्ध होंगे जो आपको टेंशन दे रहे थे, लेकिन अब आपका समय शुभ शुरू हो चुका है।
धन प्राप्ति के अच्छे योग हैं। महाकाल की पूजा करते रहें वृश्चिक राशि वाले। वृश्चिक राशि वालों को सफलता मिलेगी। धन की, संतान की, व्यापार की, हर प्रकार का सुख मिलेगा। लेकिन आप भी हनुमान जी की और महाकाल की पूजा करते रहें, आपके प्रत्येक कार्य अच्छे और संपन्न होंगे। दोस्तों, ये थी कुछ जानकारियाँ जो मैंने राशियों के बारे में बताई। मुझे उम्मीद है आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। महाकाल की पूजा करें, आपके सभी कार्य निर्विघ्न संपन्न हों। जय महाकाल। ओम।